करक राशिवालों पीने से कार्य होंगे जहां पर आपको सावधान भी रहना होगा इसलिए दोस्तों हम आपसे सभी से निवेदन करते हैं कि आज के इस वीडियो को भूल कर भी नजरांदाज मत कीजिएगा ऐसे अंत तक देखिएगा वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के जितने भी सच्चे भक्त हैं प्यार भक्त हैं वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और दोस्तों कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे हरदय भाव से जय माता दी का नारा एक बार नहीं दोस्तों, तीन बार लगा दीजिएगा आप, यकीन मनी आने वाली अगले चार दिनों के अंदर, माता रानी के आशीरवाद से आप सभी का जीवन बिल्कुल ही चमक जाएगा, दुख दर्द समाप्त हो जाएंगे. तो फिर कहना जी हाँ दोस्तों, यह बात आपकी जिंदगी का सबसे महत्वपूर्ण बात है, दोस्तों ऐसा बात सब कोई नहीं बताता है, बस हम आप सभी से प्रेम करते हैं, आपकी भावनाओं के साथ जुड़े हैं, इसलिए हमारे के बाद आप से बताना चाहते, तो हमार से कहना चाहते हैं, कि हम आप सभी के लिए अच्छे से जानकारी के लिए दिन रात मेहनत करते हैं, बहुत जान बिन करने की बात, आप सभी के लिए हम बहुत अच्छे अच्छे जानकारियां लेकर आते हैं, जो कि आप सभी के जीवन के लिए बहुत ही जरूरी होता है, औ बस इतना हमारा आप सभी से हाथ जोड़कर प्रार्थना है निवेदन है तो हमारा भावना को जरूर समझ लेगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा आप सभी को बता दें कि आज का यह वीडियो आप सभी को सोचने पर मजबूर कर देगा जी हाँ दोस्तों कुछ ऐसी बातें हैं जो आपकी ही अंदर की है आपकी राशेवालों की ही है इन से आप अभी तक अंजान है और यह बातें आज तक आपने कभी सुनी भी नहीं होगी और जब आप इन बातों को आज के इस वीडियो में सुनेंगे तो यकीन मानिये आपके पैरों के नीचे से जम में कोई सोचता है तो उसे बहुत बुरा लगता है क्योंकि सबसे सामना होता है जी हां दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे शक्स से सामना कराने जा रहे हैं जिससे आप तक आपकी मुलाकात नहीं हो पाई है इसलिए हम चाहेंगे कि आप दिल पर पत्थर समाधान और आपके जीवन में चल रही उथल पुथल के बड़े कारणों के बारे में भी बताएंगे जिससे आपके जीवन में एक नई दिशा प्राप्त होगी आपको अपनी समस्याओं के समाधान और आपके जीवन में चल रही उथल पुथल के बड़े कारणों के बारे में भी बताएंगे, जिससे आपके जीवन में एक नई दिशा प्राप्त होगी, आपको अपनी समस्याओं के समाधान ढूंडने में मदद मिलेगी, साथ ही साथ दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक ऐसे देवता के बारे में बताएंगे, जिनकी आपके उपर नजर ह पूरा हिसाब किताब आपके जीवन का इस्तीफा के पास है, ऐसे में आपके लिए सर्वोत्तम ये होगा कि आप इन देवता को जितना जल्दी हो सके पसंद कर ले, अपने पक्ष में कर ले तो कुछ बहुत ही शक्तिशाली हो पाए हम आपको, बताएंगे जिसके लिए पूंत तक देखना होगा और उन्हें उपायों को करने मात्र से कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपके जीवन में बदलाव आने शुरू हो जाएंगे, दोस्तों हम ये नहीं कह रहे, क्या आप रातो रात करोरपती हो जाएंगे या आपके जीवन में कोई बहुत ही जबरदस्त चमतकारी बदलाव आ जाएगा, दोस्तों ये सब बातें करना केवल हवाई बातें हैं, इनका वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं होता, जीवन में जब भी बदलाव आते हैं, और जोती में बदलाव होते हैं, वही ठिकाओ भी होते हैं, आप इन बात बातें पहलाने में हमारी कोई दिल्चस्पी नहीं है इसलिए दोस्तों हम चाहेंगे कि आप हमारी इस वीडियो को पूरे धैरे के साथ देखे हो सकता यह वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाए क्योंकि घ्यान की बातें विस्तार के साथ बताई जाए तो ज्यादा बेहतर तरीके से समझ में आती है और जवाब घ्यान को अच्छी तरह से समझ लेंगे तब ही तो उसे अपने जी उपयोग कर पाएंगे और हमारा वीडियो बनाने का और आपका वीडियो देखने का भी मकसद तब ही तो हल हो पाएगा दोस्तों इसलिए हम चाहते हैं कि आप वीडियो को पूरा देखें जैसे हम आपके लिए वीडियो बनाने के लिए बहुत मेहनत करती है कठोर प्रयास करके आपके लिए सर्वोत्तम ज्यान लेकर आते हैं वैसे ही आप पूरे वीडियो को धैरे के साथ देखें तब हमारा ताजमहल अच्छा बैठेगा और आपके जीवन में बदलाव आने शुरू होंगे इस बात की हम 100% गारंटी देते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं लेकिन इस से पहले आप से एक निवेदन है कि कॉमेंट में पूरे हफ़ते भाव के साथ जैमान लक्षमी लिखना ना भूले याद रखें जिनके साथ है माता लक्षमी उनका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता है दोस्तों माता के प्रेम और आशीरवाद की आवश्यक्ता तो हर एक जीव को रहती ही है साथ ही साथ दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबाना बिलकुल भी न भूले दोस्तों इस से हमारे होसले बढ़ते हैं और हमारे चैनल का परिवार भी बड़ा होता है चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि एक कड़वी बाते हैं जो आपके जीवन में शामिल रहते हैं जिन से आपको हमेशा बचना चाहिए दोस्तों आपके जीवन के बारे में तो आपको सभी बता देते हैं लेकिन कड़वी बातें नकारात्मक बातें हर इनसान नहीं बताता है क्योंकि इनसे बुराईयां मुरली जाते हैं उनसे मनमुटाव हो सकते हैं क्योंकि सामने वाले का मन है उसे बात अच्छी नहीं लगी तो वह नाराज भी हो सकता है लेकिन दोस्तों हम जानते हैं आपके बौधिक बल पर हमें पूर्ण भरोसा है कि आप हर बात को खुले मन से स्वीकार करना जानते हैं इसलिए दोस्तों शुरू करते हैं तो दोस्तों आपके जीवन के स्वभाव के पहले करवी बात यह है कि आप हमेशा गलत जगह पर अपनी भावनाओं का प्रदर्शन करते हैं इसे होता यह है कि लोग आपको अनाडी समझते हैं और आपकी भावनाओं की कदर नहीं होती है दूसरा बुरा पहलू यह भी होता है दोस्तों क्योंकि जब हमेशा खाली रहती है आप दूसरों को खुश करने के चक्कर में अक्सर अपनी और अक्सर अपना बजट खराब कर लेते हैं और दूसरे भी आपसे खुश होते नहीं है क्योंकि दोस्तों दुनिया इस तरह नहीं चलती है लोग दिल से कम और दिमाग से ज्यादा सोचते हैं लेकिन आपकी कमी है क्या आप दिमाग से कम और दिल से ज्यादा सोते हैं जी हाँ दोस्तों तो हम चाहेंगे कि आप अब थोड़ी सी व्यावारिक हो जाएं और संसार को थोड़ी सी कठोरता की नजर से देखना शुरू कर दे आप संसार में सब को खुश नहीं कर सकती लोगों के सुख और दुख उनके प्रारंब उनके भाग्ये की देन होते हैं आप इसमें कुछ नहीं कर सकते हैं तो बेहतर ये होगा कि दूसरों के दुख से ज्यादा दुखी होने के बजाए आप उसे नियती मान कर स्वीकार कर ले और अपने बारे में अधिक सोचा जब आप खुश होंगे तो दूसरे जो आप से प्रेम करते हैं अपने आप ही खुश हो जाएंगे दोस्तों अब बात करती है दूसरी आपके जीवन की कड़वी बात दोस्तों ऐसा अकसर होता है आपके जीवन में क्या आप मानसिक तनाव से गुजरते हैं उतार चड़ाव से गुजरते हैं लेकिन ऐसे में आपकी याद बहुत खराब है कि आप सब कुछ खुद ही सहना चाहते हैं आपकी कांत में चले जाते हैं अब ऐसे में होता यह है कि जो आपसे बहुत प्रेम करते हैं आपके सच्चे प्रेमी होती है उन्हें ऐसा लगता है जैसे आप उनकी अंदेखी कर रहे हैं आप उन पर भरोसा नहीं कर रहे हैं इससे होता ये है कि ना चाहते हुए भी आपके रिष्टे में खटास आने लगती है लोग आपसे कटने लगते हैं तो दोस्तों नजरिया आपका सही नहीं है जो आपके सच्चे प्रेमी हैं जो आपके लिए जीते मरते हैं आप अपने जीवन की हर समस्या उनसे जरूर शेयर करें उनके साथ बैठे हैं बैठे हैं उनके साथ चर्चा करें और हो सकता है सब एक साथ मिलकर आपकी समस्या का कोई न कोई समाधान भी निकाल लेना दोस्तों अब बात करते हैं टिकट भी बात जो आपके स्वभाव में शामिल है दोस्तों आप इस बात को तो मानेंगे ही आपको अक्सर गुस्सा आ जाता है और गुस्सा आपको हमेशा गलत इंसान पर आता है तो मुझे कैसे दोस्तों आपने अपने पूरा दिन कहीं पर बिताया काम करते हुए और जब आप घर पर आए तो आप अपने घर के सदस्यों से छोटी छोटी बात पर चल रहे हैं नाराज हो रहे हैं इसे होता ये है कि लोग आपसे कटने लगते हैं आपका रिष्टा खराब होने लगता है और आप अपनी आसपास एक नकारात्मक वातावरन स्वयम ही तैयार कर लेते हैं ऐसी में आपकी परिशानी कम होने की वज़या और बढ़ने लगती है तो दोस्तों हम आपको बता दें कि आपको अपने मन में जमा क्रोध को कम से कम अपने लोगों पर तू भूल कर भी नहीं निकालना है क्योंकि भी आपकी प्रेमी है आपका भला ही चाहते आपका उन पर क्रोध निकालना बिल्कुल ही गलत है वैसे तो हम आपको यह सलाह देंगे कि आप जीवन के संघर्ष को सकारात्मक्ता के साथ स्वीकार करें ईश्वर की देन है ईश्वर का प्रसाद मानकर स्वीकार कर ले तो आपको कुछ आएगा ही नहीं मिलता ईश्वर की सकारात्मक्त सकती आपके जीवन में भी सकारात्मक्ता लेकर आएगी और आपकी परेशानियों के हाल निकलने शुरू हो जाएंगे यहां दोस्तों चौथे कड़वी बात दोस्तों स्वभाव से ही आजाद खयाल इंसान है आपके जीवन में किसी का भी दखल आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं यदि आप जो भी काम करते हैं स्वयम के दिमाग से और स्वयम की मर्जी से करते हैं आपको ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं कि कोई आपको बार-बार किसी काम के लिए रॉकेट होके क्योंकि आप अपने उपर पूर्ण विश्वास रखते हैं, पूरा भरोसा करते हैं, लेकिन दोस्तों यही पर आप कई बार गलती कर जाती है क्योंकि आप अपने जीवन के कई बड़े फैसले स्वयम अपने दम पर ले लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं अब होता ये है कि उनका लत फैसलों का परिणाम भी गलत होता है जिसकी वजह से आपको परिशानी उठानी पड़ती है बजाए इसके आप ऐसा करती कि अनुभवी और समझदार लोगों के साथ बैठकर यदि अपने फैसलों के बारे में थोड़ा बहुत चर्चा करते हैं आप एक सही फैसला लेने में सक्षम हो पाते हैं लेकिन हम कहीं ना कहीं आपका अभिमान ही कहेंगे ओवर कॉन्फिडेंस ही कहेंगे कि आप अपने फैसले स्वयम लेने में ज्यादा विश्वास रखते हैं जी हाँ दोस्तों और पांचवी कड़वी बात दोस्तों वैसे तो आप बहुत मेहंदी इंसान हैं वह काम करते हैं अपने जीवन को बनाना और उसे उंचाई तक ले जाना आप अच्छी तरह से जानते हैं लेकिन इन सब अच्छाईयों के बावजूद आपके जीवन में अलसी प्रवृत्ती और काम को डालने की आदत में शामिल है अब इससे होता ये है कि जब आप अलग दिखाने पर आते हैं तो आप अपनी जरूरी से जरूरी काम को भी आगे डालते जाते हैं और नतीजा अंत में आपको भारी नुकसान उठाना पड़ता है दोस्तों आप अपने जीवन में एक बार जहांक कर देखिए कि कई बार ऐसा हुआ है कि आपने व्यस्त में ही किसी बात को इतना डाला है इतना डाला कि अंत में काम आपका खराब ही हो गया तो यह भी आपकी राशी के जातकों का एक गुण है या यूं कहें कि दुरगुण है जिससे आपको जल्दी से जल्दी छुटकारा प्राप्त कर लेना चाहिए जी हाँ दोस्तों अब चैटिंग करती बात दोस्तों आपकी राशिक के जातक क्रांतिकारी विचारधारा वाले होते हैं कहने का मतलब यह है कि हर एक विशय पर इनकी अपनी तर्क होते हैं इनकी अपनी मान्यताएं होती हैं जी दोस्तों सामाजिक मान्यताओं को सामान्य तोर पर इस तरह नहीं स्वीकार करते हैं जब तक यह तरक की कसोटी पर किसी भी मान्यता को नहीं गुजरती है और इन्हें खुद वह मान्यता नहीं लगती है तो आप उसे नहीं मानते हैं फिर चाहे किसी को बुरा लगे या अच्छा लगे इस चक्कर में होता ये है कि लोग आपको अभिमानी समझ लेते हैं एक बार आपने किसी भी विशय वस्तू के उपर अपनी विचारधारा स्थाई कर ली तो फिर आप उसे बिल्कुल भी नहीं बदलते चाहे कोई कितनी ही समझाने की कोशिश करें आप उसकी बात नहीं मानते हैं इसका परिणाम यह होता है कि लोग आपको नकारात्मक समझ लेते हैं और आपके बारे में अनरगल बातें सुनाई देती हैं जी हाँ दोस्तों के साथ भी करनी बात की है चुट्टी अवश्य है लेकिन बहुत ही खास है वैसे तो आप दिमाग के बहुत तेज है आपकी बुद्धिकलवा हर इनसान मानता है आपकी अपनी अलग विचारधारा है जिसे हम स्वतंत्र विचारधारा भी कह सकते हैं लेकिन एक छोटी सी कमी भी है और वह कमी ये है कि आपकी याददाश्ट बहुत कमजोर मुरकामी यादाश्ट आपकी बहुत अच्छी है लेकिन छोटी छोटी चीजें आप अक्सर भूल जाया करते हैं जी हाँ दोस्तों जैसे आप अपना मुबाइल कहीं पर रख कर भूल जाए किसी से कोई बात नहीं है और उसे आप भूल जाएंगे किसी से कोई वादा किया है उसे आप समय पर पूरा नहीं कर पाएंगे भूल जाएंगे या आपके स्वभाव की बहुत बड़ी कमी है इसकी वजह से होता ये है कि लोग आपको लापरवाह समझ लेते हैं हालां कि आप लापरवाह इंसान नहीं है अरे काम के महत्व को जानते हैं लेकिन अपनी छोटी सी नकारात्मक आदत की वजह से आपको लुक नकारात्मक ही समझ लेते हैं जी हाँ दोस्तों, आठवी, कडवी बात दोस्तों, वैसे तो आप बहुत आशावादी इंसान हैं और बड़े-बड़े लक्षे हासिल करने का दम रखते हैं, लेकिन आपके अंदर एक छोटी सी कमी यह भी है कि आप भविश्य को लेकर चिंताएं अकसर करते रहते हैं। जी हाँ, दोस्तों, और कभी-कभी तो भविश्य को लेकर आपको चिंताएं, इस हद तक सताती है कि आपका वर्तमान भी खराब हो जाता है, यानि कि आज में आप नहीं जी पाते हैं, भविश्य को लेकर चिंतित रहते हैं, इस वजह से कभी-कभी अचानक कि आपका मूड खराब हो जाता है, लोग इस बात को समझ नहीं पाते हैं, आपको संकी समझ ले, क्या आप अपने दिल का हाल आसानी से किसी को नहीं बताते हैं, तो लोगों को लगता है कि पता नहीं क्या हो गया, अचानक से इसका मूड खराब क्यों हो गया, कोई ऐसी घटना तो गाड़ कर रहे हैं इस वजह से आपको बता देंग कि आपका खान पान के ऊपर कोई नियंत्रन नहीं रहता है वैसे आप स्वास्थे को लेकर चिंतित तो बहुत रहते हैं कुछ ना कुछ गतिविधियां भी करते रहते हैं लेकिन आप खान पान के मामले में थोड़ी सी कच्चे रहत जिसे आपको पेट से जुड़े लोग अकसर परेशान करते रहते हैं जी हाँ दोस्तों हम बात करते हैं दस मिनट भी बात आप अपने परिवार से बहुत प्रेम करते हैं उसी के लिए आप सब कुछ करने को तयार रहते हैं लेकिन आप अपने परिवार के सदस्यों के लेकिन दोस्तों हकीकत इसके उलट होती है परिवार में माहौल बदलता रहता है कभी-कभी लापरवाही देखने को मिलती है लेकिन इस चक्कर में आप शक्ति बढ़ा देते हैं और घर का माहौल नकारात्मक हो जाता है और घर निकलेश बढ़ जाता है हालांकि बाद में आपको अपनी गलती का एहसास भी हो जाता है फिर आप उसे सुधारने की कोशिश भी करते हैं लेकिन दोस्तों भावनात्मक छूट एक बार किसी को लग जाती है पानी से ठीक नहीं होती है तो आपको यह बात स्वीकार करनी होगी कि कोई भी इनसान इस संस में परफेक्ट नहीं है और आपके घर के लोग या फिर आपके घर का वातावरन की सर्वोत्तम या पास नहीं हो सकता है कुछ ना कुछ काम या तो रहती ही है तो आपको उन खामियों को भी स्वीकार करना चाहिए ये दोस्तों अब 11 दिन कड़वी बात दोस्तों आप असले को गलत साबित हो जाते हैं आपको नाकाम ही का मुह देखना पड़ता है किसान उठाना पड़ता है आप जीवन में जहांक कर देखे कई बार आपको परेशान है केवल आपके जिद्धी स्वभाव की वजह से ही प्राप्त हुई है आपने कुछ ना कुछ ऐसा कार्य क लिया है जिसके लिए हर इनसान आपसे ना कर रहा था लेकिन आपको वैसा ही लग रहा था और आपने उसे कर लिया बाद में आपको परेशानी हुई ना काम्याबी हाथ लगी और आपको अपने कदम वापस खींचने पड़े जी हां दोस्तों की अच्छी खबर ये है आप के लिए जैसे जैसे आपकी उम्र पड़ेगी आपका जिद्धी स्वभाव कम होता चला जाएगा ओड के 40 वें पढ़ाव में यानि 35 से 40 साल की उम्र के आसपास आपके अंदर की जिद पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी और इसकी जगह बुद्धिमानी ले लेगी जी हां दोस्तों बारह दिन करती बात दोस्तों आपके स्वभाव की होती है कि आप जैसे इनसान से प्रेम करते हैं तो खुल कर करते हैं और नफरत करते हैं तो उसे भी खुल कर करते हैं दिखावटी भावनाएं प्रदर्शित नहीं कर पाते हैं इसे आपकी स्वभाव की कमजोरी मांग सकते हैं तो अब इस चक्कर में होता है ये है कि पूरे संसार में ठिंडोरा पीट जाता है कि आप इस से प्रेम करते हैं और किस से नफरत करते हैं जब्कि होना यह चाहिए कि इन बातों को छुपा कर रखना चाहिए लेकिन कि आपके स्वभाव की कमजोरी है कि आप इन चीजों के बारे में उनका चर्चा करते हैं जी हाँ दोस्तों इसी के साथ साथ इसी से जुड़ी आपकी सुहाग की एक समस्या और है कि आप बनावट की भावनाएं किसी के सामने प्रदर्शित नहीं कर सकते हैं ऐसे में आप काम की गंभीरता को देखते हुए समय तक किसी के सामने थोड़ा सा भावनात्मक दिखावटी पर अवश्य दिखाएंगे लेकिन जल्दी ही आप उस निकाब उतार फेंके गए आपकी हकीकत दुनिया के सामने आ जाएगी इस वजह से आप अपने काम निकलवा पानी में अक् शक्ता पड़ती है ऐसे में आप असफल हो जाते हैं जी हाँ दोस्तों अब अगली कड़वी बात दोस्तों हम आपको खुल कर बात बताते हैं कि आपके स्वभाव में थोड़ा बहुत अभीमान शामिल होता है जब आप किसी काम के मालिक होते हैं जैसे आप किसी बिजनिस या व्यवसाय के मालिक होते हैं तब आपका अभीमान कभी कभी अधिक बढ़ जाता है लेकिन अकसर यह भी देखा गया है आप अपने अभीमान का ग्यान भी रखते हैं यानि आपको यह पता रहता है कि आप अभीमान दिखा रहे हैं लेकिन हर जगे आप अपनी इस आदत आपको नियंतुरित नहीं करते हैं। जैसे कभी-कभी आपको अपमान का सामना भी करना पड़ता है। जी हाँ दोस्तों, अब चौधरी कड़वी बात दोस्तों, वैसे तो आप धार्मिक प्रवृत्ति के इंसान हैं, लेकिन दिखावे बाजी में आपका कोई विश्वास नहीं है या नहीं। आप बिल्कुल भी नौटंकी दिखावे बाजी नहीं करते हैं। आप शुद्ध भक्ति में विश्वास रखते हैं। आप भगवान से सीधे संपर्क में रहते हैं। यानि क्या आपका मानना ये है कि भगवान अंतर्यामी है और वह आपके मन को अच्छी तरह से समझते हैं। तो बाहर से दिखावा करने की कोई जरूरत नहीं है। लेकिन आपकी अच्छी भावना उस वक्त पून रूप से बदल जाती है। जब आपके उपर करके बताएं ठूटती है। जी हाँ, दोस्तों को आपके जीवन में बहुत अधिक परेशानी बढ़ जाती है। आपको कोई रास्ता दिखाई नहीं देता है तो कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि आपकी राशिके जातक को ही दोशी मान लेते हैं और भगवान पर क्रोध दिखाने लगते हैं। कभी-कभी तो भगवान से अपनी भगती का पूजा-पाठ का पूरा हिसाब किताब भी मांगने लगते हैं। बातें अक्सर सुनने को मिल जाती है यह भी आपकी राशिके जातकों की एक बहुत बड़ी कमी है। पड़ा कि आप बहुत गुधिमान इनसान हैं कर्म के विधान को अच्छी तरह से समझते हैं हमको भी अच्छी तरह से जानते हैं इसलिए आप जल्दी ही अपने आपको संभाल भिलेते हैं और समझ जाते हैं कि इसमें भगवान की कोई गलती नहीं है और आपकी धार्मिक्ता फिर जैसी की तैसीका हो जाती है जी हाँ दोस्तों अब अगली कड़वी बात दोस्तों हालां कि आप एक आकरशक व्यक्तित्व के मालिक होते हैं बुद्ध संपन्न होते हैं अपने कारियों में निपून होते हैं लेकिन प्रेम के मामले में आप अनाडी साबित होते हैं कभी-कभी तो दुर्भाग्य साली भी साबित होते हैं आपको अकसर प्रेम में परिशानी और तू के देखने को मिलते हैं कभी-कभी तो आपकी प्रेम में परिशानी आपकी अनाड़ी पन की वज़े से ही उत्पन्न हो जाते हैं जी हाँ, दोस्तों, आप विचार करके देखिए, यह बात सक्त्य है या नहीं? हाँ दोस्तों, अब अगली कड़वी बात दोस्तों, आपकी राशी के जातकों में देरी की कमी पाई जाती है समझने की कोशिश करिए कैसी दोस्तों, आपने अपने जीवन में कोई कारे शुरू किया आपने कुछ समय तक इंतजार किया, जब आपको अपने मन के अनुसार परिणाम प्राप्त नहीं होते तो आप बेचैन हो उड़ते हैं और आप जल्द से जल्द फिर उस काम से पीछा छुड़ा लेते हैं या नहीं हर की कमी की वज़े से आप असफलता को अपना लेते हैं, काम को छोड़ देते हैं साथ ही साथ दोस्तों, आप अपने जीवन में जो लक्षे तय करती है और लक्षे को पाने के लिए भी आप जल्द बाजी में रहते हैं यानि कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि आप जल्द से जल्द उस लक्षे को हासिल करने हैं हालांकि आप ये अच्छी तरह से समझते हैं कि कोई भी कार्य होने में समय तो लगता ही है लेकिन आप उस समय को जितना हो सके उतना कम से कम करना चाहते हैं इस चक्कर में कभी कभी आप उस शॉटकट के चक्कर में पढ़ जाते हैं इन शॉटकट की स्कीम की वज़ा से आपने कई बार अपना नुकसान कराया है उनका नुकसान कराया है व्यवहार का नुकसान कराया है आप विचार करके देखिए यह बात आपके जीवन में हुई है या नहीं हुई है जी हाँ दोस्तों अब अगली कड़ी धूप आपकी राशे के जातकों का भाग्योदय यानि जैसा चाहते हैं वैसा जीवन आपको 35 से 40 साल की उम्र में प्राप्त होता है ये बात निश्चित है लेकिन कभी कभी ऐसा देखा गया है कि कम उम्र में भी आपको अच्छी काम्याबी हासिल हो जाती है लेकिन ऐसे में होता ये है कि आप उस काम्याबी को संभाल कर नहीं रख पाते हैं वह आपके हाथों से फिसल जाती है जी हाँ दोस्तों ऐसे में बहतर ये होगा कि ईश्वर से आपने कामना करें कि आपको जो काम्याबी मिले वह है बेशक थोड़ा देर से मिले लेकिन टिकाओ होनी चाहिए उम्र भर चलनी चाहिए जो जो काम्याबी आपको 35 से 40 साल की उम्र में प्राप्त होगी आपकी उम्र भर चलेंगे जी हाँ दोस्तों अब अगली कड़वी बात दोस्तों आप अकसर लोगों पर कुछ ज्यादा ही भरोसा कर बैठे हैं फिर आपको धोखा मिल जाता है और आप दुखी हो जाते हैं यह सिलसिला लगभग हमेशा चलता ही रहता है आपके जीवन भर चलता रहता है आप बार-बार दुखी होते हैं बार-बार क्यों खाते हैं फिर आप सोचते हैं कि अब आप किसी पर भरोसा नहीं करेंगे लेकिन अगली बार आप फिर से वही गलती दोहराते हैं इस चक्कर में आप कई बार भावनात्मक तोर पर तूट चुके हैं कि आपने की इसे बहुत अधिक प्रेम किया, बहुत अधिक लगाम लगाया, अपने दिल की हर एक बात खुल कर बताएं और बाद में पता चलता है कि वह इंसान तो आपका शोशन कर रहा था, आपके संसाधनों पर आपके उपर पैसे पर आखें गड़ाये हुए था, क्या भ लेकिन आप यही गलती फिर से करते हैं, यह आपके स्वभाव की बहुत बड़ी कमी है, जी हाँ दोस्तों, अब अगले कड़वी सच्चाई दोस्तों, वैसे तो आप कम बोलते हैं, केवल की बातें करने में विश्वास रखते हैं, लेकिन एक बार जवाब किसी बहस में नकारात्मक हो जाती है, और बात मान अभिमान तक पहुँचाती है, जी हाँ, दोस्तों, कई बार ऐसा हुआ है, कि सामान्य से चर्चा शुरू हुई, और वह बहस बन गए, और फिर नकारात्मक बहस बन गई, और अंत में थोड़ा सा मन खराब भी हो गया, तो ऐसे में आपसी बुराईयां मांगने लगते हैं, और आपकी बातों में अपना अपमान दिखने लगती है, हालांकि आपकी मन नहीं है कि आप किसी का अपमान करें, लेकिन लोगों को ऐसा लगता है कि आप उनका अपमान कर रहे हैं, जी हाँ, दोस्तों, और अंत में एक और पूरी सच्चाई आप जरूरत से अधिक वादे कर जाते हैं। जी हाँ दोस्तों फिर आप उन बातों को निभा नहीं पाते हैं जिसकी वजह से कभी कभी आपकी खिली उड़ जाती है। ये दोस्तों आप दूसरों को खुश करने के चक्कर में जरूर से ज्यादा जुक जाते हैं। जरूर से ज्यादा बातें कर जाते हैं। और कुछ बात ही ऐसे होते हैं जो आपकी सीमाओं से बाहर है। फिर आपने पूरी नहीं कर पाते और फिर आपका मजाक उड़ा जाता है तो यह भी आपके स्वभाव की एक कडवी बात जिससे आपको बचना चाहिए जी हाँ दोस्तों, तुझे तो थी आपके स्वभाव की कुछ कडवी बातें वैसे तो बीस बंद कर दी, बातें हैं लेकिन हमने खेला नहीं है दोस्तों शायद कुछ कम या ज्यादा रहेंगे आप कमेंट करके बताना तो चलिए दोस्तों अब आपको बताते हैं कि वह कौन से देवता है जिनकी आपके उपर हमेशा नजर रहती है हर अच्छे बुरे का पूरा हिसाब किताब उनके पास रहता है आपके जीवन का खास तोर से पिछले लगभग दस सालों से आपके उपर उनकी तीखी नजर बनी हुई है तो आपको कैसे उस देवता को अपने पक्ष में करना होगा यहाँ दोस्तों यह बहुत ही महतुपूर्ण जानकारी है इसे ध्यान से सुने अन्यता आप जीवन में बहुत परिशानियों का सामना करेंगे तो ध्यान से सुने दोस्तों शनी देव एक ऐसे देवता हैं जिन्हें हम कहीं भी मानते हैं उससे भी अधिक होने देता मानते हैं कल युग में शनी देव को न्याय का और कर्ण का देवता कहा गया है शनी देव की आपके उपर हमेशा तीखी नजर रहती है आपने ये नोटिस की होगी कि आपने चाहे छोटी से छोटी गलती ही क्यों न की हो अपने जीवन में आपको उसका दंड अवश्य मिला है न दोस्तों आप थोड़ा सा अपने जीवन में जहांक कर देखिए आपने अगर जरासी भी गलती की होगी लोगों ने चाहे कितनी ही बड़ी गलती की हो उन्हें भले ही माफी हो लेकिन आपने यदि छोटी सी भी गलती कर दी तो आपको उसकी सजा अवश्य मिलती है अब ऐसा क्यों होता है दोस्तों क्योंकि आपके उपर शनीदेव की नजर है और शनीदेव है ही कर्म की टिपानिया के देवता भी आपके साथ हमेशा न्याय करते हैं तो यह तो आपके लिए नकारात्मक बात हुई आप सकारात्मक बात यह है कि यदि आप अच्छा कर्म करेंगे तो आपको अच्छा फल मिलेगा ही यदि आप बुरा कर्म करेंगे तो आपको बुरे परिणाम भी देखने को मिलेंगे कि तो अब ऐसे में आपको सतर्क रहना है शनिदेव से जुड़ी हुई चीजों को लेकर आप थोड़ी सी सावधानी किसी भी एग्रिमेंट को साइन काले रंग की ना करें महीने की आठ सत्रा और छबीस तारीख को कोई भी महत्वपूर्ण कार्य ना करें शनिवार के दिन किसी भी प्रकार का ना तो कोई कर्जा लें और ना ही कोई घर जाते हैं जी हाँ दोस्तों किसी भी महत्वपूर्ण कार्य को जब करने जाएं तो अपने पैरों में यानि पेंट लगे रहे खाली रंग की ही पहने लेकिन उन पर कोई भी कपड़ा काले रंग का ना पहने कुर्ता ये शट काले रंग की ना पहने अन्य था आपका काम नहीं बनेगा किस आशा दोस्तों शनिवार के दिन शनिदेव के मंदिर अवश्य जाएं और एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं हो सके तो छाया दान भी अवश्य करें और ओम शम शनिश्चराय नमह इस मंत्र का एक माला जाप करें इससे होगा ये शनिदेव आपके पक्ष में हो जाएंगे और आपके लिए न्याय ही करेंगे आपकी हर एक क्रिया का सही फल आपको प्राप्त होगा आपके जीवन में सुक सम्रिध्य पड़ेगी जी हाँ दोस्तों शनिदेव से जुड़ी हुई चीजें भी आप दान कर सकते हैं जैसे लोहा तेल या फिर काली उड़त बाल काले कपड़े या फिर काला कंबल वगएरा वगएरा इन सब चीजों से शनिदेव बहुत प्रसंद होते हैं और मनोवांचित फल प्रदान करते हैं तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो में दी गई जानकारी आपको कि आप इस जानकारी का उपयोग करके अपने जीवन में किसी प्रकार का बदलाव अवश्य लेकर आप आएंगे यदि आपको इस वीडियो से जुड़े हुए कोई भी प्रशन है तो आप उन्हें कॉल करके पूछें हम आपकी हर एक प्रशन का आपको खुल कर जवाब देंगे दोस्तों लेकिन हम आपसे फिर भी यही करेंगे कि वीडियो आप पूरे धैर्य के साथ दिखा करें हम आपकी हर एक शंका का समाधान वीडियो में ही कर देते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो समाप्त करते हैं कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जयमान लक्षमी लिखना ना भूलें